Hello, let us solve this question, यह बहुत ही आसान question है, यह 11.1 का question 1 है, इसमें हमें क्या बुला है कि draw a line segment of length 7.6 cm and divide it in the ratio 5 is to 8, तो सबसे पहले हमें यह बनाने के लिए क्या करना है, तो line segment बना देनी है 7.6 cm की, तो यह मैंने already यहाँ पे बना दी है, आप देख सकते हो 7.6 cm की line segment, अभी इसे हमें divide क ratio को add करना है, 5 plus 8 क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा 13, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे acute angle बना देंगे, BA और यहाँ पे point ले लेंगे x, यानि कि हमें BA x acute angle बनाना है, acute यानि less than 90, यानि कि आप 90 से कम कितना भी ले सकते हो, तो यहाँ पे मेरी scale रख रहा हूं, तो अगर य लेता, तो यह मेरा 90 हो जाता, लेकिन मुझे उससे कम लेना है, इतना लेना है, suppose मैं इतना select कर रहा हूं, और मुझे वहाँ पे 13 points लेने हैं, तो सबसे पहले मैं ax ray बना देता हूं, तो यहाँ पे हो गया मेरा ax ray, यहाँ पे मैंने naming कर दिया x, और अभी मुझे 13 points लेने, क्य 10, 11, 12, 13, अभी यहाँ पे हम a1, a2, up to a13 यह सारे points को naming कर देंगे, तो यहाँ पे मैंने naming कर दिया a1 to a13 और सारे के बीच का distance सेम है, a1, a2 जितना है, उतना ही a2, a3 है, a3, a4 है, same way goes on up to a13, अभी हमें क्या करना है, हमें b और a13 को connect करना है, next step में हमें क्या करना है, तो हमार a5 को connect करना है, यह line segments से, लेकिन कैसे, तो हमें एक line segment बनानी है, जो b a13 को parallel हो, और वो parallel line segment जहाँ पे intersect करेगी a b को, वहाँ पे हम point ले लेंगे c, अभी हम देखते हैं कि parallel line segment हम कैसे बना सकते हैं, आपने already study किया होगा previous grade में, लेकिन मैं फिर से करवा रहा हूँ, अगर आप तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे एक semi circle बनाना है, यह हो गया मेरा semi circle, और same measure लेकि मुझे चले जाना है a5 क्योंकि a5 मुझे parallel line segment बनानी है b a13 को, तो यह हो गया मेरा again एक semi circle, फिर मुझे यहाँ पे देखना है कि यह जो angle है a a13 b, यहाँ पे इतना जो angle बन रहा हो कितना है तो उसके लिए मैंने मेरा roundel ले लिया और मैंने measure कर लिया कि यह कितना है, तो यह angle इतना है, उस same angle में यहाँ पे बना दूँगा, next मुझे क्या करना है, तो a5 और यह जो intersection है, semi circle और यह आग का, उसमें से pass होती ही, यह दोनों में से pass होती ही, मुझे client segment बनानी है, मैं फटा c, तो यह मेरा division हो गया, 5 is to 8, तो हमने यह construction बहुत ही आसानी से बना दिया, अभी आपका ratio change भी कर दे तो same process करनी है, यह दनों के add करो, 5 arcs बनाओ, 5 arc को यहाँ पे जो point है, उसे connect करो, फिर 2 पे ले जाओ, 2 पे से parallel line segment बना दो, यहाँ पे नाम c दे दो, और 2 is to 3 के ratio में centimeter का, उसके बाद हमने क्या किया था, हमने acute angle b ax बनाया था, तो यह मेरा acute angle b ax हो गया, फिर हमने क्या किया था, a1, 2, a13 बनाया थे, a1, a2 होना चाहिए, a1, a2 is equal to a2, a3, यानि कि same distance पे होने चाहिए यह arcs, तो वो भी हमने देख लिया, उसके बाद हमने क्या किया, b और a13 को connect कर दिया, ठीक है, उसके बाद हमने क्या किया, हमने a5, c, b, a13 को parallel बना दिया, isn't it, वो a, b को c में intersect कर रहा है, और हमारी जो a, c is to c, b, यह जो हमारा बन गया, वो हो गया 5 is to 8 के ratio में, यानि कि c ने a, b को 5 is to 8 के ratio में divide कर दिया, अभी next page पे जाके हम justification देखेंगे, अभी मै justification explain करूँ, उससे पहले मैं basic proportionality theorem explain करना चाहता हूँ, यह हो गया मेरा triangle a, b, c, अभी for an example, यहाँ पे मैं b, c के parallel एक line segment बना देता हूँ, यहाँ पे line segment बना दिया, b, c के parallel, जो a, b और a, c को respectively p and q में intersect कर रहा है, तो आपको basic proportionality theorem तो पता ही है कि a, p upon p, b, यानि कि a, p और p, b का ratio, वो same होगा a, q, q, c का ratio, isn't it, क्योंकि theorem कहे रहा है कि अगर आप एक side, कोई भी एक side triangle के parallel line segment बनाते हो, और वो दूसरी दो side को एक एक point में intersect कर रही है, तो यह जो parallel line है, वो यह दोनो side को same ratio में divide करती है, अभी मैंने यह क्यों explain किया, अभी मैंने यह क्यों explain किया, क्योंकि यहां से connected है, तो आप ध्यान से देखोगे, तो यह मेरा हो गया triangle, is it, ठीक है, यह मैंने बना दी, c, a, 5, जो की यह side को parallel है, is it, b, a, 13 को parallel है, उसका मतलब कि हम ऐसा बोल सकते हैं, कि a, c upon c, b, का जो ratio है, that is same as, a, a, 5, a, 5, upon a, 5, a, 13, isn't it, उसका ratio same होगा, जैसे मने यहां पर conclude किया, वैसे यहां पर conclude किया, b, p, t, theorem की helps है, अभी यह जो, a, a, 5, upon a, 5, a, 13 है, यह वाला है, that is equal to 5 is to 8, हमने measure करके मनाया था, 5 unit यहां पर लिए, और 8 unit यहां पर 5 is to 8 है, is it, तो यह 5 is to 8 है, तो यह भी 5 is to 8 होगा, यानि कि a, b, को c न यह 5 is to 8 के ratio में divide कर दिया, हमारा justification हो गया, लेकिन यह हो गया हमारा verbally, अभी हम लिखेंगे, फटा-फट से लिख देते हैं, तो यहां पर triangle, a, a, 13, b, यानि कि यह बड़ा वाला triangle, and a, a, 5, c की बात करें, तो यहां पर a, 13, b, a, 13, b, और a, 5, c parallel है, parallel है, मतलब कि same ratio में divide गा by bpt, मेरा result number 1, जो अभी-भी मैंने explain किया, अभी a, a, 5, a, 13, तो 5 is to 8 के ratio में है, उसका मरलब यह हो गया, कि a, c upon c, b, result number 1, 2 से बता सकते के 5 is to 8 में है, इसका मरलब कि a, b, जो हमारी line segment है, वो 5 is to 8 के ratio में divide हो रही है, बहुत ही आसान है justification, सिर्फ आपको समझ लेना है concept, क पिर आप अपने words में भी लिख सकते हो, तो I hope you find it useful, मैंने easiest possible language में explain किया, if you find it useful, don't forget to press the like button, thanks for watching.